इलेक्ट्रिसिटी से चलने वाला पहला Computer कब बना था नंदिता मैम?
राजेश, इलेक्ट्रिसिटी से चलने वाला पहला computer United States of America में बना था। इसे इनियाक कहा जाता था। अमेरिका में बना इनियाक या electronic numerical integrator and computer वहाँ बना पहला इलेक्ट्रॉनिक प्रोग्रामेबल Computer था। एनियाक कोलोसस से ज़्यादा तेज और उपयोगी था। कोलोसस की ही तरह इनियाक में भी एक प्रोग्राम को पैच केबल्स और स्विचेस से पहचाना जाता था। इनियाक को प्रोग्राम्ड करने वाली छह महिलाएँ थीं और उन्हें इनियाक गर्ल्स कहा गया। इसने तेज गति की इलेक्ट्रॉनिक्स को जोड़कर उन्हें जटिल समस्याओं के लिए प्रोग्राम्ड करने वाला बना दिया। ये एक सेकंड में पाँच हज़ार बार जोड़ घटा सकती थी। उस वक्त के किसी भी मशीन से एक हज़ार गुना तेज थी। साथ ही इसमें गुणा, भाग और वर्गमूल के मॉड्यूल भी शामिल थे। इसे यूनिवर्सिटी ऑफ़ पेंसिल्वेनिया के जॉन मॉकली और जे प्रेस्पर एकर्ट की देखरेख में बनाया गया था। इनियाक में 1943 से लेकर 1945 में तब तक संशोधन होता रहा, जब तक इसे पूरी तरह चालू नहीं कर दिया गया। हालाँकि ये मशीन बहुत बड़ी थी, इसका वज़न करीब 30 टन का था। ये 200 किलोवाट इलेक्ट्रिक पावर खर्च करती थी। इसमें 18,000 से ज़्यादा वैक्यूम ट्यूब्स, 1500 रिलेस और सैकड़ों हज़ारों की संख्या में रेजिस्टर्स, कैपेसिटर्स और इंडक्टर्स लगे हुए थे।
तो क्या एनिक ने Computer का नया दौर शुरू किया?
हाँ, लेकिन इसके बाद काफ़ी विकास हुआ।